हेलो दोस्तों दोस्तों अक्सर हम देखते हैं कि जब हम कोई भी प्लांट लगाते हैं हो या सब्जी वाले प्लांट हो या फूलों वाले प्लांट हो या फल वाले प्लांट हो तो उसमें कभी-कभी इतनी ज़्यादा मात्रा में milibugs और चींटियों का अटैक हो जाता है कि जब हम होममेड यूज फंगिसाइड और होममेड जो pesticide यूज करते हैं उससे भी नहीं ये हट पाते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये मेरे बैगन का प्लांट है और इसमें इतने ज़्यादा milibugs लगे हुए हैं। हालांकि इसमें सभी में सब्जी बहुत आई हुई है, बैगन आई हुई है। तो यहाँ देखिए milibugs लगने से वाइट वाइट के जो कीड़े होते हैं इन पत्तियों में भी लग गया है और इसके लगने से यहाँ पर देखिए सभी पत्तियाँ ख़राब हो रही है। यहाँ तक कि प्लांट के जो ऊपर वाले भाग है वो करली हो जाते हैं, तो सारे ख़राब हो जाते हैं, तो ये फूल नहीं बना पाते हैं और जब फूल नहीं बना पाते हैं तो ये फल में डेवलप नहीं होता है। अक्सर फूल गिर ही जाते हैं, फूल तो बनते हैं लेकिन गिर जाते हैं। तो दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि हम बहुत सारे होममेड यूज करते हैं, जैसे नीम ऑयल का स्प्रे हो गया या फिर जो हम घर में होममेड बनाते हैं जैसे लहसुन मिर्ची और अदरक का जो पेस्ट बनाते हैं उससे भी हम स्प्रे करते हैं। तो उससे कभी-कभी ऐसा होता है कि इसमें काम नहीं करता है, इसका रिजल्ट अच्छा नहीं होता है। तो हमें कभी-कभी केमिकल वाले pesticide का भी यूज करने, करना पड़ता है। तो आज दोस्तों देखिए मैं अक्सर डालती हूँ जब हमारा ये काम नहीं करता है होममेड का, क्योंकि मैं ऑर्गेनिक pesticide ही ज़्यादा यूज करती हूँ अपने फूलों वाले पर, प्लांट पर या सब्जी वाले प्लांट पर, क्योंकि वो ऑर्गेनिक होती है, उससे कोई नुकसान नहीं होता है। लेकिन जब ये काम नहीं करता है तो दोस्तों हम केमिकल वाले pesticide यूज करते हैं। तो आज एक ऐसे ही pesticide का मैं यूज दिखाऊंगी। तो दोस्तों वो केमिकल वाला ये pesticide ये है cyper10। ये पूरी तरह से केमिकल वाला नहीं है, इसमें आधा जो होता है वो ऑर्गेनिक pesticide है क्योंकि मिक्स है और ये पूरी तरह केमिकल नहीं है, तो इसका रिजल्ट बहुत अच्छा होता है। और ये, ये बहुत आसानी से हमारे किसी भी नर्सरी वाले दुकान या फिर बीज वाले दुकान में बहुत आसा इजीली मिल जाता है। और इस, इसका रिजल्ट दोस्तों देखिए, ये मैंने शाम को डाला था ये अपने प्लांट्स पे और इसका रिजल्ट देखिए कैसा है, अभी मैं आपको दिखा रही हूँ। इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। शाम को डाला था और देखिए पत्तियों पर कितनी शाइनिंग आ गई है और सारे इसके जो milibugs का था वो बहुत हद तक इसमें ख़त्म हो गए हैं। तो इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा है और ये बहुत आसानी से मिलने वाला है और बहुत ज़्यादा हार्मफुल भी नहीं है। ये pesticide सभी तरह के फलों, सब्जियों या फूलों वाले प्लांट्स पर बहुत अच्छा काम करता है। और दोस्तों ये देखिए 200 सौ एम एल का है और इसका प्राइस दोस्तों सिक्सटी रुपीज़ है।
और ये बहुत ही आसानी से आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर जो सारे रैपर में लिखा हुआ है ये सिक्सटी रुपीज़ का है और two two hundred M L है ये। और इसका जो डालने का तरीका है या कोई भी pesticide हो दोस्तों, उसको अर्ली मॉर्निंग या बिल्कुल शाम में ही डालें। अगर इसे दिन में डालेंगे तो दोस्तों इसके जितने भी महक हैं और स्मेल है वो सभी उड़ जाएंगे। तो इसको डालने का तरीका है दोस्तों, देखिए यहाँ पर ये इसमें एक ढक्कन दिया हुआ है और इसमें निशान लगाया हुआ है ट्वेंटी एम एल और टेन एम एल। तो मैं इसमें टेन एम एल ही डालूँगी क्योंकि जो मेरा स्प्रे बोतल है वो डेढ़ लीटर का है। तो इसमें एक लीटर मैं पानी डालूँगी और टेन एम एल इसमें मैं ये pesticide डालूँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा ये हार्ड है और बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। तो ये टेन एम एल हमारे सभी पौधों पर बहुत ज़्यादा काम करेगा एक लीटर पानी में। तो देखिए यहाँ टेन एम एल मैंने ले लिया है और इसको मैं एक लीटर पानी में डाल रही हूँ। इस तो इस तरह डाल देंगे और देखिए यहाँ पर एक लीटर पानी डाल के मैं इसको बंद कर दे रही हूँ। इसका स्मेल बहुत ही हार्ड है दोस्तों। तो इसका स्मेल बहुत हार्ड होने के कारण ये हमारे पौधों पर बहुत अच्छा रिजल्ट लाता है और जितने भी कीड़े हैं, milibugs हैं और वो सभी हट जाते हैं, बहुत जल्दी इसका रिजल्ट आता है। तो देखिए बिल्कुल शाम हो गया है क्योंकि मैं थोड़ी सी शाम होने के बाद मतलब अंधेरा होने वाला है तो शाम को ही मैं डाल रही हूँ। अक्सर मैं कोई भी pesticide शाम को ही यूज करती हूँ। इससे रात भर इसकी महक इसमें प्लांट में बनी रहती है और इसकी महक रहने से हमारे जितने भी इसमें प्लांट में कीड़े लगे हैं, milibugs और चींटियों का जो अटैक है वो रात भर में ख़त्म हो जाता है। तो आप ऐसे दो जब इतने ज़्यादा अगर milibugs का अटैक हो तो ये pesticide का यूज ज़रूर करें, केमिकल वाले pesticide का। और दोस्तों इसको जब भी डालें तो शाम को ही डालें या बिल्कुल सुबह में डालें। तो इस तरह देखिए मैंने सभी में जितने भी मेरे प्लांट हैं, या टमाटर के प्लांट हो या फिर बैगन का प्लांट हो या कोई भी फूल वाले पौधे हो, आजकल फूल वाले पौधे जैसे गुलदाउदी वगैरह में है तो उसमें भी कीड़े लग जाते हैं, छोटे-छोटे काले-काले कीड़े होते हैं, या फिर मेरीगोल्ड के प्लांट में येलो कलर के कीड़े कीड़े काले रंग के कीड़े जो होते हैं वो भी लग जाते हैं, तो वो सब भी इससे हट जाते हैं। तो आप चाहे तो फूलों वाले पौधे में भी डाल सकते हैं, फलों वाले पौधे में भी इसका बहुत अच्छा रिजल्ट लगता है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर जो नए हैं वो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन की घंटी होती है ना, उसे प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे। और एक कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने कामों में व्यस्त।